साल 2022 का मई का महीना लगभख खत्म होने को है कई बार महीना बदलने के साथ ही कुछ ऐसे बदलाव आते हैं जो आम आदमी पर सीधा सर डालते हैं इसी तरह जून की शुरुवात होते ही पांच ऐसे बड़े बदलाव होने वाले हैं जो आपकी जेब पर सिधा असर डालेंगे आईए जानते हैं उन बदलावों के बारे में जो बढ़ाएंगे आपकी जेब का खर्च बढ़ जाएगा SBI के होम लोन का ब्याज देश के सबसे बड़े बैंक SBI ने होम लोन के लिए एक्स्टरनल बेंचमार्क लेंडिंग रेट को बढ़ा दिया है अब यह बेंचमार्क दर 0.40% बढ़कर 7.05% हो गई है इसी तरह RRR भी 0.40% बढ़कर 6.65% हो गया है SBI की वेबसाइट पर है जानकारी दी गई है उसी के अनुसार बढ़ी दरें 1 जून से लागू होने वाली है महंगा पड़ेगा मोटर इंशोरेंस का प्रीमियम सड़क परिवहन एवं राजमार्क मंत्राले के खालिया नोटिफेकेशन के हिसाब से 1000 सीसी तक की इंजम चंता वाली कारों का इंशोरेंस प्रीमियम 2094 रुपे होगा वही 1000 से 1500 तक के कारों के लिए इंशोरेंस प्रीमियम 3416 रुपे होगा इसके अलावा यदि आपकी कार का इंजन 1500 सीसी से ज्यादा का है तो अब इंशोरेंस प्रीमियम घट कर 7,890 रुपे हो जाएगा सरकार ने 3 साल के सिंगल प्रीमियम को भी बढ़ाया है इसी तरह दोपईया वाहनों के लिए भी इंशोरेंस का प्रीमियम बढ़ा दिया गया है इस कारण अब एक तारीक से कोई भी गाड़ी खरीदना महगा होने वाला है इंडियन पोस्ट पेमेंट की इस सर्विस पर लगेंगे पैसे इंडियन पोस्ट एंड पेमेंट बैंक नहीं है जानकारी देते हुए बताया है कि अब आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम के लिए इस्यूर पर चार्ज लगेगा ये चार्ज 15 जून से लागू होगा बदलाव के बाद हर महीने के शुरुवाती तीन ट्रांजेक्शन फ्री होगे चौथे ट्रांजेक्शन से हर बार 20 रुपे प्लस GST का भुकतान करना होगा कैश निकालने और कैश जमा कराने के लावा मिनी स्टेटमेंट निकालने को भी ट्रांजेक्शन में गिना जाएगा हलाकि मिनी स्टेटमेंट के लिए पांच रुपे प्लस GST चार्ज होगा एक्सिस बैंक के इन खातों में रखने होंगे ज्यादा पैसे प्राइविट सेक्टर के एक्सिस बैंक ने सेमी अर्बन और रूलर इलाकों के लिए इजी सेविंग्स वर सैलरी प्रोग्राम्स के खातों के लिए एवरेज मंतली बैलेंस के लिमिट 15,000 रुपे से बढ़ा कर 25,000 रुपे कर दी है लेकिन अगर ग्रहाक एक लाक रुपे का टर्म डिपॉजिट रखता है तो उसे इस शर्द से छूट मिलेगी इसी तरह लिबर्टी सेविंग्स अकाउंट के लिए भी अब लिमिट 15,000 रुपे से बढ़ा कर 25,000 रुपे कर दी गई है इसी तरह की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए पंजाबकेसरी.com के साथ